तो गाइज आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे प्राणियों में पोषण, लेक्चर वन और चैप्टर ये दो है class 7 के लिए। जी हाँ दोस्तों, प्राणियों में पोषण हमने पिछले लेक्चर में पौधों में पोषण पढ़ा और आज पढ़ने वाले हैं प्राणियों में पोषण, और यह चैप्टर दो और class 7 के लिए। आज के बाद ये चैप्टर खत्म हो जाएगी। अगर समय बचेगी तो आपको हम कुछ सवालें देंगे और आपको बनानी है। और चलिए समझते हैं धीरे धीरे एक एक पॉइंट को और क्लियर करते हैं बेस को। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि मैं हूं पप्पू और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल SCIENCE MAHAL। तो चलिए अब video को शुरू ही कर ही लेते हैं और देख ही लेते हैं कि इसमें क्या आने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है प्राणियों में पोषण। तो दोस्तों सबसे पहले जानना हमें यह ज़रूरी है ना कि प्राणी क्या होते हैं और फिर पोषण क्या होता है। इसके बाद तो आगे बढ़ना ही बढ़ना है। तो चलिए सबसे पहले प्राणी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों आप सब जो है ना, मधुमक्खी, मेढक, चिट्टी, चील, मगरमच्छ, पंछी, मच्छर, तितली, मनुष्य इत्यादि ये सब आप देखे होंगे, देखे होंगे। मधुमक्खी, मेढक, चिट्टी, चील, मगरमच्छ, पंछी जो है, और अब देखिए मच्छर, तितली, मनुष्य इत्यादि ये सब जो है ना आप देखे होंगे। दोस्त यही सब हैं प्राणी, गाय, बैल, भैंस, बकरी इत्यादि ये सब होते हैं आपको प्राणी। तो इनको ही में देखना है पोषण कि खाने की जो विधि है ना कैसे होती है, समझे। तो अब चलते हैं देखते हैं दोस्तों कि पोषण क्या होते हैं। चलिए तो दोस्त पोषण हमने पहली लेक्चर में बताया था कि खाने की प्रक्रिया को पोषण कहते हैं, तो बस वैसा ही इसमें भी है। जो भोजन हम खाते हैं ना, जो भोजन हम खाते हैं वह क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है। वास्तव में अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण, निष्कासन ये भी होना जरूरी है, तब ये कहलाएगा पोषण, समझे। तो दोस्त अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण और निष्कासन हम आगे चलेंगे और देखेंगे, ठीक है। तो इतना क्लियर हुआ होगा कि क्या होते हैं जंतु और इसके बाद पोषण क्या होते हैं। इतना तो आपको क्लियर हो गया कि खाने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, पोषण बोलते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। तो दोस्तों अब देखना है हमें परपोषण विधि किसे कहते हैं। अब देखना है हमें कि परपोषण विधि किसे कहते हैं। दोस्त सभी प्राणी अपना भोजन प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से पौधे द्वारा बनाए गए भोजन या अन्य जंतुओं से प्राप्त करते हैं और मानव सहित सभी जंतु परपोषी होते हैं, उसे हम कहते हैं दोस्तों परपोषण विधि। कहने का मतलब है दोस्त कि कोई भी जीव जो है वो अपने से भी भोजन बना लेता है और खुद और दूसरे के सहायता भी भोजन बना लेता है, ठीक है। और वो जो मानव सहित जितने भी जंतु है ना सब क्या है, परपोषी है। और वही उनके जो खाना खाते हैं तो वो खाना खाने की जो विधियाँ होती है ना दोस्त, तो वही तो होती है परपोषण।
तो चलिए अब हम आगे समझते हैं कि आगे क्या आती है। तो चलिए अब आगे देखते हैं दोस्त कि आगे क्या है। तो दोस्तों अब देखते हैं हम कि भोजन अंतग्रहण की कुछ अन्य विधियां भी होती है। जी हाँ दोस्तों, भोजन अंतग्रहण की कुछ अन्य विधियां भी होती है जो विभिन्न जीवों के शरीर के रचना के अनुरूप अलग अलग होती है। कहने का मतलब है कि भोजन जो हम करते हैं, अंतग्रहण यानी अंदर जाना, कुछ अन्य विधियां होती है, यानी कि हर जीव है तो हर जीव के पास तो खाने के तरीके अलग अलग होते हैं, होते हैं ना। तो वही है कि भोजन अंतग्रहण की कुछ अन्य विधियाँ होती है, समझें। तो देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं एक कोशिकीय जीव के बारे में। एक कोशिकीय जीव के बारे में दोस्त आप सब एक कोशिकीय जीव जैसे प्रोटोजोआ जानते होंगे। प्रोटोजोआ और अमीबा जो है ना दोस्त, ये आपको एक कोशिकीय जीव है और ये अपना भोजन कूटपाद द्वारा ये भोजन प्राप्त करता है। अमीबा जो है ये अपना भोजन कूटपाद द्वारा क्या करता है, भोजन प्राप्त करता है। कहने का मतलब दोस्त आप अमीबा जो है ना एक जलीय प्राणी है। अमीबा जो है एक जलीय प्राणी है और इसका जो आकार होता है ना इस तरह का होता है, मतलब मतलब उसका अनिश्चित आकार होता है, ठीक है। तो अमीबा जो है इसका आकार अनिश्चित होता है, समझो। ये जल में पाया जाता है, ये अपना भोजन जो है ना कूटपाद द्वारा प्राप्त करता है, यानी छोटे छोटे टुकड़े को मतलब कर करके वो अपना भोजन प्राप्त करता है, समझे। तो अब दोस्तों देख लेते हैं कि मधुमक्खी जो है वो अपना भोजन कैसे प्राप्त करती है। तो देखिए दोस्तों, मधुमक्खी फूलों के मकरंद, मकरंद कहने का मतलब समझ रहे हैं, नहीं होता है इस तरह से जो लोग घेरे मतलब कपड़ा पहन कर उसको मारते हैं, उसको ही बोलते हैं मकरंद। यानी मकरंद का मतलब हो गया रस चूसते हैं। मधुमक्खी जो है फूलों के क्या चूसते हैं, रस चूसते हैं, समझे। और इस तरह से वे अपना भोजन ग्रहण करते हैं। इतना दूर आए आपको। अब चलते हैं दोस्त कि सर्प जो है, जैसे अजगर सर्प के ले लेते हैं, बात कर लेते हैं, वे अपने मुंह से ना अपने आहार यानी भोजन को पूरा निगल जाते हैं। अजगर कोई मान लेते हैं एक सांप है दोस्त, तो वो जो सांप है ना आपको किसी भी चीज़ को निगल निगल कर प्राप्त करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि सर्प जो है अपने मुंह से किसी भी चीज़ को निगल निगल कर प्राप्त करता है, समझे। तो चलिए अब कुछ बात कर लेते हैं पंछी के विषय में। तो दोस्त जो पंछी है ना, पंछी ये कैसे अपना भोजन अंत ग्रहण करती है, यानी अंदर कैसे लेती है। तो दोस्तों अपनी चोंचों से ये अनाज के दानों एवं कीड़े मकोड़ों को पकड़ कर खाती है, समझे। ये जो है ना पंछी दोस्त, पंछी अनाजों को अपने चोंच उसके होते हैं ना, पंछी के जो चोंच होते हैं उसके जरिए वो क्या करते हैं, किसी चीज़ को मतलब पकड़ के खाते हैं और दाना वाना चुगते हैं, समझे दोस्त। अब देखिए आगे पढ़ते हैं, ये जो गिरगिट जिसको बोलते हैं टेटेंगा, टेटेंगा भी गिरगिट को बोलते हैं दोस्त। गिरगिट जो है कैसे अपना भोजन अंत ग्रहण करता है, तो वे जीवित कीड़ों को, वे जीवित कीड़ों को एक ही झटकों में जीभ से लपेट कर मुख के अंदर खींच लेता है। दोस्तों जो अथी गिरगिट है वो अपने जीभ जो है ना, उसके जीभ से वो क्या करता है कि मतलब खींच लेता है। कितना दूर कोई चीज़ कीड़ा है ना तो वो जीभ से खींच लेता है, समझें। तो हम ये कह सकते हैं कि जो गिरगिट है ना, जीवित कीड़ों को क्या कर लेता है, एक ही झटके में, मारा भी है तो वो खाता है, पर जीवित कीड़ों को क्या कर लेता है, एक ही झटके में खींच लेता है, उसको इतना पावर है, ठीक है। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं। इतना दूर आपको आया होगा तो बताइएगा, और हाँ video नहीं आती है समझ में तो मुझे कमेंट में बताया कीजिए, video की कोई भी कमेंट में मुझे बताया कीजिए, हम आपको वे सॉल्यूशन बताएंगे। अब दोस्तों अब बात कर लेते हैं चूहा। चूहा समझ रहे हैं, चूहा अपने भोज्य पदार्थ को क्या कुतर कुतर के अपना भोजन प्राप्त करता है। चूहा समझ रहे हैं दोस्त, चूहा जो है अपना भोजन कैसे प्राप्त करता है, तो चूहा किसी भोजन को क्या करता है, कुतर कुतर के वो अपना भोजन प्राप्त करता है किसी चीज़ को। तो अब बात कर लेते हैं दोस्त कि अंतःकोशिकीय किसे कहते हैं, अंतःकोशिकीय किसे कहते हैं, सॉरी अंतःकोशिकीय पाचन किसे कहते हैं, अंतःकोशिकीय पाचन किसे कहते हैं। दोस्तों अंतः का मतलब अंदर होता है और कोशिकीय तो यानी कोशिका में होने वाला पाचन, अंतःकोशिकीय पाचन यहाँ हो जाएगा। तो अंतःकोशिकीय पाचन समझे दोस्त, अंतःकोशिकीय पाचन किसे कहेंगे। तो दोस्तों पाचन जो कोशिका के अंदर होगा ना, मान लेते हैं कोई कोशिका है उसके अंदर कोई पाचन होगा ना, तो वो हो गया आपको दोस्त अंतःकोशिका पाचन, समझे। तो अंतःकोशिका पाचन किसको बोलेंगे, मतलब कोशिका के भीतर हो उसे हम कहेंगे क्या, अंतःकोशिका पाचन। इतना दूर आ गया। अब देखिए आगे हमको जानना है दोस्त कि बाह्य कोशिकीय जो है ना पाचन किसे कहते हैं। बाह्य कोशिकीय पाचन यहाँ भी वैसे ही लिखा गया है। बाह्य कोशिकीय पाचन क्या होता है, तो दोस्त जो पाचन कोशिका के बाहर होगा उसको क्या बोल देंगे हम, बाह्य कोशिकीय पाचन। क्लियर हुआ होगा इतना दूर? क्लियर नहीं तो आप कमेंट में बताइएगा। चलिए अब आगे चलते हैं दोस्तों। क्या आप जानते हैं हाइड्रा को? दोस्त क्या आप जानते हैं हाइड्रा को? हाइड्रा को जानते हैं? जानते होंगे तो कमेंट करके बताइएगा कि हम जानते हैं। तो हाइड्रा जो है ना एक बहुकोशिकीय जीव है। देखिए हमने बताया जो है क्या बोलते हैं अमीबा, ये क्या है, एक कोशिकीय जीव है और बहुकोशिकीय। आपको एक कोशिकीय कहने का मतलब जो है ना ज़्यादा कोशिका से मिलकर नहीं बना हो, और यहाँ बहुकोशिकीय कहने का मतलब बहुत सारे कोशिका से मिलकर बना हो, उसे कहते हैं बहुकोशिकीय। तो हाइड्रा जो है ना बहुत मतलब कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है, ये जंतु है जिसकी मुख गुहा, मुख माने मुंह और गुहा माने समझ रहे हो मल, तो मुख गुहा के छिद्र अंतर्ग्रहण और उत्सर्जन के लिए एक ही होता है। जी हाँ दोस्तों, हाइड्रा एक क्या है, देखिए हाइड्रा के हम चित्र छाप दे रहे हैं, मतलब इस टाइप के कुछ रहते हैं और इसके मतलब ऐसे ऐसे रहते हैं। तो इसका जो मुख है ना, और इसको में मुख यही एक ही को रहता है और उत्सर्जन उसी से होता है, मतलब जो होता है ना हाइड्रा, हाइड्रा में एक ही होता है मुँह, जिसके द्वारा वो भोजन भी प्राप्त करता है और उसके ही द्वारा अपना मतलब खाए हुए भोजन को उत्सर्जित भी करता है, उत्सर्जन यानी निकालता है।
ठीक है, तो इतना दूर आपको क्लियर हुआ होगा। तो दोस्त अब जान लेते हैं हम आगे, देखिए आगे क्या है वो जान लेते हैं। अब दोस्तों जान लेते हैं कि पोषण जो है ना वो क्या होता है। हमने बताया था खाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, पोषण। तो और उससे भी सिंपल हम बता सकते हैं कि पोषण क्या होता है, क्या है ये। तो पोषण एक जटिल प्रक्रिया है दोस्त, पोषण एक जटिल प्रक्रिया है। जटिल मतलब क्या, कठोर प्रक्रिया, जिसमें भोजन जटिल खाद्य पदार्थों से सरल खाद्य पदार्थों, जटिल खाद्य पदार्थ कहने का मतलब समझ रहे हैं, कोई भी पदार्थ जो है मजबूत है तो उसको कठोर, मतलब जैसे रोटी है तो रोटी को चबाते चबाते एकदम सरल हो जाता ना, मुलायम, तो वो जटिल खाद्य पदार्थों को सरल खाद्य पदार्थों में परिवर्तित हो जाते हैं ना, तो वही होते हैं दोस्त पोषण, समझे। और पोषण में ही ढेर सारे चीज़ आते हैं, आपको बताया थे अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, परिपाचन, उत्सर्जन, ये सब होते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम अंतर्ग्रहण का, कि अंतर्ग्रहण कौन सी जड़ी बूटी की दवाई है। तो चलिए अंतर्ग्रहण को हम देख ही लेते हैं कि क्या है। तो दोस्तों अंतर्ग्रहण भोजन प्राप्त करने और खाने की जो क्रिया होती है ना, मुख द्वारा होती है, उसे हम अंतर्ग्रहण कहते हैं। दोस्त अगर हम कोई खाना खाते हैं मुंह द्वारा, तो जो खाना हम खाते हैं ना दोस्त मुंह द्वारा, तो वो होता है दोस्त आपको अंतर्ग्रहण। यानी हम हाथ से थाली मान लेते हैं, देखिए एग्जाम्पल छाप के बताते हैं। मान लेते हैं कि ये आदमी है, ठीक है, ये आदमी है और ये आदमी है और यहाँ थरिया है। अब थरिया में से कोई भी चीज़ उठा के खा लिया इसे मुंह में, तो मुंह में जो गया ना, मुंह में जैसे ही गया वो कहलाएगा आपको अंतर्ग्रहण, समझे। तो चलिए अंतर्ग्रहण के बाद देख लेते हैं दोस्तों, आता है आपको पाचन। अंतर्ग्रहण के बाद आता है दोस्तों पाचन। दोस्तों पाचन कहने का मतलब समझ रहे हैं, हमारे शरीर के भीतर सरल तथा विलय अणुओं में तोड़ा जाना पाचन कहलाता है। पाचन मुख से प्रारंभ होकर छोटी आंत तक समाप्त हो जाती है। कहने का मतलब है दोस्त, हमारे शरीर के भीतर सरल तथा विलय अणुओं में, मतलब कोई चीज़ हम रोटी खाते हैं, भात उत खाते हैं, तो उसको मतलब तोड़ देना, छोटा छोटा टुकड़ा कर देना दोस्त, कहलाता है आपको पाचन। ऐसा समझिए ना कि कोई पत्थर है, उसको मतलब धुरकुनी धुरकुनी मतलब पूरा पीस देना आपको कहलाएगा पाचन, समझे। और वो पाचन कहाँ से शुरू होती है? हमारा मुंह से शुरू होता है, क्योंकि हम चबाते हैं तो एक तरह से पाचन ही है, क्योंकि चबाते चबाते उसको हम छोटा कर देते हैं तो एक तरह से वो पाचन ही है। तो पाचन मुख से, मुंह से शुरू, यानी आरंभ यानी शुरू होकर छोटी आंत तक ये क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। छोटी आंत आपको होती है छोटा आंत माने अंतरी, ठीक है। तो आगे बात करेंगे अंतरी के बारे में, इससे आगे हम जानेंगे। तो चलिए अब तीसरा आता है दोस्त अवशोषण।
अब अवशोषण कौन सी जड़ी बूटी की दवाई है? दोस्तों, पचे हुए भोजन में से उपस्थित विलेय पदार्थ। दोस्त, विलेय पदार्थ आपको होते हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण। तो दोस्तों, पचे हुए भोजन में से विलेय पदार्थों का शरीर के द्रव्य जैसे रक्त में चले जाना। शरीर के द्रव्य, द्रव्य कहने का मतलब दोस्त जो बह जाए, जो बह जाए उसको क्या कहते हैं? द्रव्य कहते हैं। तो दोस्तों, शरीर के द्रव्यों में चले जाना, जैसे रक्त में चले जाना, कहलाता है अवशोषण। बस ऐसा समझिए ना दोस्त कि उख जो है, उख में से जब रस खिंचाता है तो कहाँ जाता है? किसी डंक में जाता है, तो वो कहलाता है आपको अवशोषण। बस नींबू से पानी को गार दीजिए, जो गराया ना दोस्त, वही हो गया आपको अवशोषण। तो वही होता है हमारे शरीर के भीतर जो विलेय पदार्थ है उसको, मतलब जैसे हमारा भोजन में से जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं ना उपस्थित, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण, उसको मतलब खींचना अवशोषण कहलाता है। ये परिभाषा है दोस्त, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस जो बोल रहे हैं उसको लिख लीजिए, अच्छा रहेगा। इसे भारी भारी परिभाषा है, इसको हमने समझाने के लिए लिया है, ठीक है। तो चलिए आगे देख लेते हैं दोस्त, स्वांगीकरण। दोस्त स्वांगीकरण कहने का मतलब होता है दोस्त, जो भोजन हम अवशोषित किए ना, जो भोजन हम अवशोषित किए हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट अवशोषित किए, प्रोटीन, विटामिन एवं खनिज लवण, ये हम अवशोषित किए, तो उसको काम में लाना कि कहाँ इसका काम है, प्रोटीन का क्या कार्य है क्या नहीं है, उसको काम में लाना कहलाता है आपको स्वांगीकरण। स्वांगीकरण एक्सेप्ट समझिए, ऐसा समझिए, मतलब स्वांगीकरण मतलब खा लिया ना तो उसको काम में लाना है कि मतलब खा लियो तो जाओ तुम जाकर रक्त को साफ करो, फलना ढेकना, ये सब करते रहो। उसका स्वांगीकरण का मतलब क्या, कोई कार्य में मतलब उसका उपयोग करके और काम में लग जाना। तो यहाँ लिखा हुआ है वह प्रक्रिया जिनमें अवशोषित भोजन का उपयोग ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए। हाँ, ऊर्जा मतलब इसमें जो घिंचा है उसमें ऊर्जा करने के लिए भी कोई होता है और कोई वृद्धि के लिए, तो वृद्धि के लिए और परिपाचन यही कहलाता है दोस्त, समझें। तो चलिए आगे देख लेते हैं। और हाँ, स्वांगीकरण को दोस्त बोलते हैं परिपाचन भी, समझें। तो चलिए आगे देखते हैं। आगे होता है आपको उत्सर्जन, जिसको हम बोलते हैं दोस्तों, जिसको हम बोलते हैं दोस्त, पता है क्या बोलते हैं दोस्त, जिसको हम बोलते हैं, हम्म, कहते हैं ना, ये साफ हो जा रही है। तो हाँ दोस्तों, आगे पढ़ना है बहिष्करण या निष्कासन। दोस्तों बहिष्करण या निष्कासन बात सेम ही है या उत्सर्जन, सबका मतलब एक ही होता है, कुछ भी कहिए बात सेम ही है। दोस्तों निष्कासन कहने का मतलब इतना समझे ना कि कोई भी पदार्थ है, आपके घरों में कोई पदार्थ है, ठीक है, उसको बिक देना कहलाएगा आपको उत्सर्जन, समझे। कोई भी पदार्थ है आपको घरों में, उसको बिक दीजिए जाकर बाहर, तो वो कहलाएगा आपको बहिष्करण या अथी निष्कासन। तो यहाँ लिखा हुआ है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा अपचित खाद्य पदार्थ, अपचित खाद्य पदार्थ कहने का मतलब समझ रहे हैं दोस्त, तो देखिए इसका मतलब होता है कि जो पचा नहीं है ना भोजन, उसको भी शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है, जिसे हम उत्सर्जन कहते हैं।
समझे? बस इतना समझिए कि हमारे शरीर के भीतर कोई भी पदार्थ है गंदा और उसको बाहर निकाल दिए, तो वो कहलाता है आपको उत्सर्जन या निष्कासन या बहिष्करण। तो चलिए आगे देखते हैं, और हाँ आगे देखते हैं क्या होता है। दोस्तों अगर video पसंद आती है तो लाइक किया कीजिए, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों दांतों के कार्य एवं प्रकार। अब देख लेते हैं दांतों के कार्य एवं प्रकार। दांतों के कार्य एवं प्रकार, यहाँ उत्तर लिखा हुआ है ऊपर है, यहाँ है दांतों के कार्य एवं प्रकार। दोस्त दांतों के कार्य एवं प्रकार, तो यहाँ उत्तर में लिखा हुआ है ऊपर है। तो चलिए ऊपर देख लेते हैं दांतों के प्रकार एवं थे। हाँ तो दोस्त दांतों के प्रकार हमने यहाँ आ गया है। तो दोस्त दांतों के जो प्रकार है ना, देखिए यहाँ दिखा हुआ है दांतों के विभिन्न कार्य। दांतों के विभिन्न कार्य, थोड़ा पेन चेंज कर ले। चलिए हरा कैसा चलेगा? हाँ नहीं लाल ठीक है, वाइट नहीं, देखिए हरा, हाँ हरा ले लेते हैं दोस्त। तो दोस्त दांतों के विभिन्न कार्य क्या होते हैं? पकड़ने तथा काटने, ये सब आप ये सब होते हैं। पकड़ने, काटने, चीरने, फाड़ने, ये सब कार्य होते हैं। और कौन दांत होता है? देखिए यहाँ है दांतों की संख्या कि कहाँ कितना दांत है, निचला जबड़ा में कितना संख्या है, ऊपरा जबड़ा में कितना संख्या है। और इसके बाद है दोनों जबड़ों में कुल दांतों की संख्या का योग यानी जोड़। और फिर यहाँ है दांतों के प्रकार, यहाँ है दांतों के प्रकार। तो दोस्त दांतों के प्रकार चार होते हैं। दांतों के जो प्रकार होते हैं ना आपको चार होते हैं। पहला तो कृंतक होता है, दूसरा रदनक होता है, और तीसरा होता है अग्रचवर्णक, और चौथा होता है चवर्णक। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं हम कृंतक का और एक रदनक का। इसके बाद अब आगे पेज करेंगे ना तो आपको दिखाई देगा। तो कृंतक जो होता है ना दोस्त, कृंतक की संख्या हमारे मुंह में कितनी होती है? तो आठ होती है। आठ तो होती है, पर ऊपर चार होता है और नीचे चार होता है। और इसका कार्य क्या है दोस्त? तो इसका कार्य है कि ये जो पकड़ के और काटने वाला दांत है, ये जो दांत है ना, ये पकड़ के काटने वाला दांत है, ये जो क्या है दांत, पकड़ के काटने वाला दांत है। अब दोस्त आता है रदनक। ये जो रदनक है ये इसकी संख्या कितनी होती है? टोटल चार होती है, और ऊपर दो होती है और नीचे दो होती है, यानी ऊपरी जबड़े में दो होता है और निचला जबड़ा में दो होता है। तो चीरने एवं फाड़ने में ये क्या करती है? सहायता करती है, समझे। अब देखिए दोस्त आगे देखते हैं अग्रचवर्णक और चवर्णक। अग्रचवर्णक दोस्त इसकी संख्या आठ होती है, समझे। इसकी संख्या कितनी होती है? आठ होती है, और ये चार ऊपरी होती है और नीचे चार होती है। और इसका कार्य है चबाने एवं पीसने वाले ये जो दांत हैं, अग्रचवर्णक जो होते हैं, चबाने एवं पीसने वाले ये दांत होते हैं, ठीक है। और दोस्त इसके बाद आता है चवर्णक, इसके बाद आता है चवर्णक, इसकी संख्या सबसे ज़्यादा होती है, ये बारह होती है।
और ऊपरा जबड़ा में सिक्स और निचला जबड़ा में भी सिक्स। और ये क्या कार्य करती है? चबाने एवं कुचलने वाले ये दांत होते हैं, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ ये आपको समझ में आ गई होगी। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला सीन क्या होने वाला है। तो चलिए अगला सीन क्या है देख ही लेते हैं। तो हमने दांत के तो प्रकार देख लिए, अब देखिए क्या होता है अगला सीन में। अगला सीन, अगला सीन, अगला सीन, अगला सीन, अगला सीन, आजा आजा, हाँ। तो हमने यहीं पर था ना दोस्त, दांतों के कार्य एवं प्रकार तो देख लिए कि क्या इसके कार्य है। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं दांत, दूध के दांत। जी हाँ दोस्तों, आगे देख लेते हैं दूध के दांत क्या होता है। दूध के दांत क्या होता है दोस्तों? दूध के दांत हम उसे कहते हैं दोस्त, दूध दांत एवं अस्थायी दांत, ये जब हम आपको बताएंगे फिर तुरंत। <coughs> दोस्त दूध दांत कहने का मतलब जो दांत बचपन में निकलते हैं ना, उसे हम कहते हैं दूधिया दांत, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में मिल्क टीथ। ओके, कोई भी मतलब दांत है ना जो सबसे पहले, बस इतना समझिए कि सबसे पहले जो निकलता है ना वो होता है आपको दूधिया दांत, यानी जन्म लेने के बाद जो निकलता है ना उसको क्या बोलते हैं हम? दूधिया दांत बोलते हैं। और इसकी संख्या कितनी होती है? बीस होती है। इसकी संख्या बीस होती है। और वर्ष की आयु तक, यानी ये ये है ना जो ये दांत जो है ना आठ वर्ष की आयु तक ये गिर जाते हैं। और इसके बाद जो दांत आते हैं ना वो होते हैं आपको अस्थायी दांत, यानी परमानेंट दांत, जो खत्म नहीं होगा, वो जी मतलब बूढ़ा होने के बाद ही खत्म होगा। तो देखिए आगे आता है अस्थायी दांत, आगे आता है अस्थायी दांत। इसकी संख्या कितनी होती है? इसकी संख्या आपको होती है बत्तीस। और ये कब निकलते हैं? जब टूट जाते हैं ना दूधिया दांत, तब निकलते हैं, ठीक है। और इसकी संख्या कितनी होती है? छत्तीस होती है। ऊपरी सोल सॉरी सॉरी सोलह सोलह होती है ना, ऊपरी जबड़े में सोलह होती है और निचले जबड़े में सोलह होती है। और सामान्य अस्थायी दांत स्वस्थ व्यक्ति के जीवन भर रहते हैं, एक स्वस्थ व्यक्ति के जीवन भर रहते हैं दांत, तथा वृद्धावस्था पर पर आए यानी सामान्य गिरने लगते हैं। समझें, एक सामान्य व्यक्ति के जो दांत है ना जीवन भर रहता है, उसको टूटता ही नहीं है। और ये, ये जो सामान्य वृद्धावस्था यानी बूढ़ा होने के बाद ये क्या होता है, सामान्य गिर ही लगते, गिरने लगते हैं। तो आप समझ गए होंगे अस्थायी दांत, अस्थायी दांत हम उसे कहते हैं, बत्तीस को संख्या होती है, ऊपरी जबड़ी में सोलह और निचली जबड़ी में सोलह होती है, और ये सामान्य जीवन भर चलते हैं। तो चलिए आप समझ गए होंगे। तो अब देखते हैं आगे का सीन क्या है। दोस्त आगे का सीन है द्विदंती किसे कहते हैं, द्विदंती क्या होता है? तो द्विदंती है दोस्तों मनुष्य के जीवन काल में <coughs> मनुष्य के जीवन काल में जो दांत है ना, दो बार निकलते हैं। मनुष्य के जीवन काल में दांत कितने बार निकलते हैं? दो बार निकलते हैं दोस्त, दो बार निकलते हैं। तो इस अवस्था को कहते हैं द्विदंती। समझे दोस्त, इस अवस्था को क्या बोलते हैं? द्विदंती। बस छोटा सा चीज़ है, समझ लीजिए कि दो बार दांत निकलता है तो वो क्या कहलाएगा? द्विदंती। तो चलिए अगले सीन के ऊपर अब चलते हैं, विषमदंती क्या होता है आगे देखते हैं। विषमदंती क्या होता है दोस्त। विषमदंती कहने का मतलब होता है कि सब जीव है तो जीव, सभी जीव का तो दांत जो है अलग अलग होता है, तो वही होता है विषमदंती। विषम का मतलब ज़्यादा और दंती का मतलब दांत। तो अलग अलग प्रकार के दांतों वाले जीव को क्या बोलेंगे हम? विषमदंती। ओके, समझे? ये समझ में आ रही होगी तो लाइक करते चलिए, और नहीं समझ में आ रही है तो डिसलाइक करते चलिए, ठीक है। तो चलिए आगे देख लेते हैं दंत क्षय क्या होता है। दंत क्षय कौन हॉस्पिटल का दवाई है? तो चलिए दंत क्षय के बारे में बात कर ही लेते हैं। दोस्तों आप सब जानते हैं ये छोटा बच्चा जो है मतलब बहुत मतलब चॉकलेट खाते हैं। तो छोटा बच्चा जब चॉकलेट बहुत खाते हैं तो उनका जो क्या होता है, दांत जो है ना मतलब सड़ जाता है, और दांत सड़ जाता है तो उसमें कीड़ा उड़ा लग जाता है, तो वो आपको मतलब बहुत हानिकारक होता है। तो बस ऐसा समझिए ना कि जब दांत में कीड़ा लग जाता है ना और दांत टूटना स्टार्ट हो जाता है, प्रारंभ हो जाता है, तो वो होता है आपको दंत क्षय। बस इतना समझिए, दांत सड़ के टूटना लगा तो वो होता है आपको दंत क्षय। चलिए तो अगला सीन देखते हैं क्या है। तो अगला सीन है दोस्त जीभ के बारे में। दोस्त हम बच्चे की तरह बात कर रहे हैं ना जीभ के बारे में, आप सबको पता है फिर भी, लेकिन जीभ के बारे में हम कुछ कुछ बता दे रहे हैं, ऐसे आप सब जानते होंगे। तो चलिए जीभ के बारे में यहाँ लिखा हुआ है उत्तर में दोस्त ऊपर, क्या लिखा हुआ है? ऊपर। तो जीभ के विषय में हम क्या लिखा हुआ है? ऊपर है, ठीक है। तो ऊपर चलिए अब चलते हैं, क्या है ऊपर क्या नहीं है। तो पटापट ऊपर चलते हैं, ऊपर ऊपर आ जा, आओ आ गया। तो आ गए हैं ऊपर की ओर, हम आ गए हैं, हाँ तो आ गए हैं ऊपर की ओर। देखिए दोस्त ये है मेरी जीभ, ये है मेरी जीभ, क्या है ये मेरी जीभ, और यहाँ तीखा है, यहाँ खट्टा, यहाँ खट्टा, यहाँ नमकीन, यहाँ मीठा। दोस्तों <coughs> आप सब जीभ से बहुत अच्छी तरह से परिचित होंगे क्योंकि जीभ को सब जानता है, आप इसे मज़े लेने के लिए भी उपयोग करते हैं, ठीक है। अब देखिए जीभ क्या होता है। जीभ जो है ना एक मांसपेशी अंग है, ठीक है, मांसपेशी अंग है, और ये इसका जो अग्रभाग है ना, आगे का जो भाग है ना, स्वतंत्र नहीं होता है, स्वतंत्र होता है, और ये किसी भी दिशा में मुड़ सकता है, इधर उधर इधर उधर, किसी भी दिशा में क्या हो सकता है, मुड़ सकता है। और इसका दोस्त कार्य क्या है बता दें, इसका कार्य है लार को मिलाना और एक निगलने में सहायता करती है और साथ ही साथ ये बोलने में भी मदद करती है दोस्त। जीभ जो है लार को मिलाती है और भोजन को निगलने में, यानी अंदर लेते हैं ना भोजन, तो भोजन निगलने में भी ये सहायता करता है और साथ ही दोस्त बोलने में भी क्या करता है, मदद करते हैं, समझे। और दोस्तों आपको ये जो जीभ के ऊपर मीठा तीखा खट्टा, मीठा नमकीन खट्टा तीखा आपको दिख रहा है, तो दोस्त मीठा नमकीन खट्टा तीखा ये जो दिख रहा है ना, इन सबको दोस्त बोलती हैं हम स्वाद कलिकाएं। क्या बोलते हैं? स्वाद कलिकाएं, समझें। ये सबको बोलते हैं स्वाद कलिकाएं। ओके, तो अब चलते हैं दोस्त आगे की ओर। सीन क्या है अब देख ही लेते हैं। सीन क्या है अब देख ही लेते हैं। आगे क्या जाननी है, क्या जाननी है, क्या जाननी है, क्या जाननी है, आजा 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 आजा। हाँ, तो हमने जीभ के बारे में बात कर लिया। चले अब आगे आता है दोस्त, हमें उल्टी क्यों होती है। आगे आता है दोस्त, हमें उल्टी क्यों होती है। दोस्त आगे है हमें उल्टी क्यों होती है। <clears throat> हमें उल्टी क्यों होती है दोस्त आप सब बताइए। जब खाना खाते हैं तो क्या होता है कि कभी काल हम लोग उल्टा उल्टी कर देते हैं। इसका मतलब पता है सोने की भी गलती हो सकती है और ये आपका अमाशय का भी गलती हो सकता है और खाना आप जो खाएं उसका भी गलती हो सकता है। दोस्त कभी कभी हमारा जो अमाशय है ना, भोजन खाते हैं जो भोजन वो स्वीकार नहीं करता है, उसके बावजूद हमें उल्टी आती है और उस मुंह से क्या किया जाता है, निकाल दिया जाता है। इसका कारण ये हो सकता है दोस्त कि जब आप खाना खाते हो तो मतलब पटर पटर रटर पटर हाली पानी पीते होंगे, या तो आपको सुतने में दिक्कत होती होगी। सुतने में आप कैसे सोते होंगे वो आपको आपको दिक्कत होती होगी। जैसे सोते हैं आप, हाथ जो है मेरा आप लेफ्ट की तरफ सोइएगा तो अच्छा रहेगा, लेकिन राइट की ओर सोइएगा ना तो आपका भोजन जल्दी पचता नहीं। कभी काल क्या होता है कि लोग मांसाहारी ये सब मांस उस खा लेते हैं तो वो दिक्कत हो जाता है। तो मतलब ये समझिए कि जब हमारा भोजन मतलब अमाशय जो है ना स्वीकार नहीं करता है ना, तो उसके कारण उल्टी आ जाती है, समझे। आप समझ गए होंगे कि मतलब उल्टी क्यों आता है। तो चलिए आगे देख लेते हैं क्या है जड़ी बूटी। तो आगे दोस्तों जानना है हमें अमाशय, क्योंकि अमाशय हुआ आ रहा था कि अमाशय स्वीकार नहीं करता है। दोस्त अमाशय फुल डिटेल्स अभी लेने वाले हैं कि अमाशय है ना ये क्या है। दोस्त अमाशय जो है ना हमारे शरीर के भीतर एक थैलीनुमा संरचना है। थैलीनुमा कहने का मतलब समझ रहे हैं, थैली के जैसा है, कहे थैली के जैसा क्या है, एक संरचना है, समझे। और ये यू आकृति का है। ये क्या है, यू आकृति का होता है। जैसे यू ऐसे होता है ना, यहाँ यू लिखा हुआ है, इस तरह से होता है। तो मतलब ये हमारे पेटों में किस तरह से होता है, इस तरह से होता है, समझे दोस्त। तो मतलब यू आकृति का होता है और ये आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग है, यानी खाने आहार नाल कहने का मतलब समझ रहे हैं दोस्त, खाने वाली जो नली है ना उसमें सबसे बड़ा यही होवे करता है। कौन होता है, आपको होता है दोस्त अमाशय।
और इसके एक और दोस्त ग्रासिका, जिसको बोलते हैं ग्रास नली, ग्रास नली यानी खाने की नली। और दूसरी ओर होता है खाद्य, सॉरी ग्रास नली हो गया, जिसको खाद्य पदार्थ क्या बोलते हैं, भोजन बोल सकते हैं, प्राप्त करते हैं। और दूसरी ओर इसका होता है दोस्तों क्षुद्रांत्र। क्या होता है? क्षुद्रांत्र। क्षुद्रांत्र कहने का मतलब दोस्त छोटी आंत। छोटी आंत क्या होता है, अगले अभी मतलब अगले लेक्चर नहीं, इसी में बात करेंगे, पर अगले आगे समय होगा तब, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं दोस्त, अमाशय के जो अंदर जो सतह होता है, जो अमाशय जो ये था, इसके जो अंदर सतह है उसको हम बोलते हैं दोस्त श्लेष्मा झिल्ली। उसको क्या बोलते हैं? श्लेष्मा झिल्ली। उसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाचक रस स्रावित करता है। उसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाचक रस स्रावित करता है। दोस्तों इसका कहने का मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है ना, हमारे भोजन को मतलब पचाने में सहायता करती है। तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं पाचक रस स्रावित करता है, इसे जठर रस भी कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और पाचक रस स्रावित करता है, इसे हम क्या भी कह सकते हैं, जठर रस भी कह सकते हैं। और देखिए दोस्तों, श्लेष्मा झिल्ली आमाशय के अंदर सतह को सुरक्षा प्रदान करती है। ये जो श्लेष्मा झिल्ली है ना दोस्त, ये हमारे अंदर आमाशय की क्या करती है, आमाशय इस तरह से है ना, तो आमाशय के अंदर ये सुरक्षा प्रदान करती है। ओके, और स्रावित अम्ल अनेक ऐसे जीवाणु को क्या करती है, नष्ट करती है, जो भोजन के साथ वहां पहुंच जाते हैं। दोस्तों क्या होता है, कभी काल हम जब खाना खाते हैं तो उसमें कुछ जीवाणु मेरे सहारे हाथ के जरिए, अगर हाथ अच्छा से मतलब धोआता नहीं है तो उसके जरिए चले जाते हैं। तो वो जो अम्ल होते हैं ना, वो नष्ट करते चलते हैं। वहाँ जब कोई पहुँच गया भोजन तो वहाँ नष्ट करते चले गया, मतलब भोजन हम खाएं और वहाँ कोई मतलब पहुँच गया खराब चीज़, तो उसको मतलब नष्ट करते चलता है जीवाणु। ठीक है, अम्ल क्या करते चलता है, नष्ट करते चलता है जीवाणु को। तो चलिए अब अमाशय समझ गए होंगे, अमाशय नहीं आया होगा समझ में तो video के कमेंट में, video के कमेंट में बताइएगा, ठीक है। तो चलिए आगे क्या है इसके विषय में देख ही लेते हैं। दोस्त आपको आ रहा था छोटी आंत, जिसको हम बोल रहे थे बार बार से छोटी आंत, या इसको बोलते हैं क्षुद्रांत्र। क्या बोलते हैं? क्षुद्रांत। लिख लीजिए क्षुद्रांत्र, इसको छोटी आंत को क्या बोलते हैं? क्षुद्रांत बोलते हैं। देखिए क्षुद्रांत जो है ना यार, अमाशय के ठीक नीचे है। हम बात करें तो अमाशय को कहाँ है? ठीक नीचे है। और लगभग ये जो है ना 7.5 मीटर लंबी है। जी हाँ दोस्तों, ये लगभग 7.5 मीटर लंबी अत्यधिक कुंडलित नली है। कुंडली की जैसा ये क्या है, नली है। इसमें भोजन का पाचन, जी हाँ दोस्तों, भोजन इसमें पचता है। क्या होता है? भोजन इसमें पचता है और तथा अवशोषण दोनों ही होता है। किसके अंदर? जी हाँ दोस्तों, आपको होता है छोटी आंत के अंदर, समझे हैं।
और दोस्तों छोटी आंत के जो अंदर होता है ना ग्रंथि, उसी को दोस्तों बोलते हैं हम आंत्र रस। यानी हम ये कह सकते हैं दोस्त कि छोटी आंत के अंदर, छोटी आंत के अंदर ग्रंथियों से एक प्रकार का रस निकलता है जिसे हम बोलते हैं आंत्र रस। बात करें आंत्र यानी आंतरिक का रस। ओके, तो चलिए अब देख लेते हैं आगे क्या आने वाली है। वैसे तो हमको पता है कि आगे क्या आएगा, लेकिन आपको बतला दे रहे हैं, इस मतलब समय गंवानी है तो कुछ तो करनी पड़ेगी ना। देखिए रसांकुर, जिसको दोस्तों हम रसांकुर कहने का मतलब आप समझ रहे हैं दोस्तों, रसांकुर का मतलब दीर्घरोम भी होता है। क्या होता है? दीर्घरोम भी होता है। जी हाँ दोस्तों, अब रसांकुर कहाँ होता है, रसांकुर क्या है दोस्तों? दोस्तों क्षुद्रांत्र के आंतरिक भित्ति पर, क्षुद्रांत्र जो है ना, छोटी आंत जो है ना दोस्त, उसके अंदर उंगलियों के समान इस तरह से, मतलब उंगली है ना इस तरह से, मतलब उंगलियों के समान, मतलब हजारों संरचना मतलब इसमें दिखाई देती है। उंगलियों के समान हजारों संरचना दिखाई देती है, जिन्हें हम दीर्घरोम अथवा रसांकुर कहते हैं, समझे। और ये क्या करते हैं, रसांकुर छोटी आंत की जो अवशोषण की सतह है ना दोस्त, उसको बढ़ा देते हैं। अवशोषण करने में क्या करते हैं, सहायता करते हैं, ठीक है। तो इतना आया होगा समझ में। चलिए अब आगे देख लेते हैं क्या है। तो दोस्तों आगे हमको जाननी है यकृत के बारे में। दोस्तों इंग्लिश में बात करें तो लीवर, तो जाननी हमको क्या है यकृत के बारे में। तो दोस्तों यकृत जो है ना, यकृत यानी घरेलू भाषा में कह सकते हैं कलेजा, ठीक है। यकृत जो है ना दोस्त, ये भूरे रंग की क्या है, एक ग्रंथि है। भूरे रंग की क्या है, एक ग्रंथि है, जो उदर, उदर का मतलब होता है पेट, पेट के ऊपरी भाग में दाहिनी ओर क्या है, स्थित है। पेट के दाहिनी भाग में क्या है, ये अवस्थित है यानी उपस्थित है। और यह शरीर का जो है ना दोस्त सबसे बड़ा ग्रंथि है। ये क्या है, शरीर मतलब ग्रंथि हमारे शरीर में ढेरे सारे हैं, तो ग्रंथि में से सबसे बड़ा ग्रंथि क्या है, यकृत है। और इसमें पित्त रस स्रावित होता है। जी हाँ दोस्तों, इसमें पित्त रस स्रावित होता है जो कि एक थैले में जमा होता है, जो कि एक थैले में जमा होता है, जिसे हम बोलते हैं पित्ताशय। और पित्त रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पित्त रस जो है ना वसा को पचाने में मतलब महत्वपूर्ण भूमिका ये निभाते हैं, ठीक है। यकृत के बारे में आप समझ गए होंगे कि यकृत जो है हमारे शरीर का बड़ी ग्रंथि है, जो क्या करती है, पित्त रस को स्रावित करती है। यकृत हमारे शरीर को क्या है, बड़ी ग्रंथि है, जो क्या करती है, पित्त रस को स्रावित करती है और ये पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, ठीक है। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं आगे क्या है, कौन सी सुई लेनी है हमें। तो दोस्तों आगे जाननी है दोस्तों अग्न्याशय, कि अग्न्याशय क्या होता है। दोस्तों ये जो पढ़ा रहा हूँ ना, आपको बुक में दिया हुआ है और आपको ये आगे प्रश्न भी आएगा इससे, तो आपको डरनी नहीं है, ठीक है।
तो दोस्तों अग्न्याशय क्या है? तो अग्न्याशय है दोस्तों, ये हल्के पीले रंग की बड़ी ग्रंथि है। जी हाँ दोस्तों, ये हल्के पीले रंग की क्या है? एक बड़ी ग्रंथि है, समझे, जो अमाशय के ठीक नीचे स्थित होता है दोस्त, जो अमाशय के ठीक नीचे जब सटले ही होता है, जैसे अमाशय यहाँ है ना, सॉरी अमाशय यू आकृति का ना होता है, तो मतलब अमाशय यहाँ है ना दोस्त, तो मतलब यहाँ ही उपस्थित है, ये यू आकृति है, ये ये ऐसा समझिए, तो समझे दोस्तों, मतलब वहीं स्थित है। और इससे स्रावित होने वाली अग्न्याशय रस भोजन में व्याप्त कार्बो एवं प्रोटीन की क्रिया करता है, इनको इन्हें सरल रूप में बदल देता है। जी हाँ दोस्तों, कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन को वह सरल रूप में बदल देता है। कोई भी भोजन खाते हैं तो जिसमें कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन ये सब वह उपस्थित रहता है तो उसको वह सरल रूप में परावर्तित कर देता है। कौन? अग्न्याशय, समझे। तो चलिए आगे देख लेते हैं कि आगे क्या आने वाली है। तो जी हाँ दोस्तों, आगे वानी आल, सॉरी आगे आने वाली है दोस्त बड़ी आंत, जिसको बोलते हैं बृहदांत्र। क्या बोलते हैं? बृहदांत्र बोलते हैं। तो दोस्तों इसकी जो लंबाई है ना, और हाँ ये कहाँ स्थित होता है, तो हमारा जो छोटी आंत है ना दोस्त, उसके जस्ट तुरंत बाद आता है, उसको बोलते हैं बड़ी आंत। वो लगभग मतलब 1.5 मीटर का होता है, लगभग वह 1.5 मीटर का होता है। ये क्षुद्रांत्र यानी छोटी आंत की अपेक्षा में चौड़ी एवं छोटी होती है, उसको उससे चौड़ा होता है। क्या बड़ी आंत जो है छोटी आंत से चौड़ा होता है एवं क्या होता है, छोटी भी होता है। इसका मुख्य कार्य क्या है? इसका मुख्य कार्य है जल का अवशोषण करना। जो हमारे जो आंत है, आंतरी है, उसमें जल का अवशोषित करना और जल को मतलब खींचना और भेजना। उसका मेन कार्य क्या है? बड़ी आंत का मेन कार्य है दोस्तों जल का अवशोषण करना एवं अपशिष्ट पदार्थ। जी हाँ दोस्तों, अपशिष्ट पदार्थ मैंने video बनाया है, बट ऐसे भी समझा देते हैं। अपशिष्ट पदार्थ यानी खराब पदार्थ को मलाशय में भेजना, हमारे शरीर के अंदर जो मलाशय होते हैं वहाँ मतलब भेजना। और यह अर्ध ठोस मल रूप में संग्रहित रहता है। समय समय पर यह मल गुदा द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। इसे हम बोलते हैं उत्सर्जन। आपको बताए थे ना कि हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे ऐसे पदार्थ हैं जिसको निकालना अवश्य है। तो दोस्तों उसी प्रकार है, हमारे शरीर के भीतर जो खाना वाना खाते हैं तो वो गंदे पदार्थ जो होते हैं उसको निकालना दोस्तों कहलाता है आपको उत्सर्जन। <clears throat> ओके, तो दोस्त चलिए अब आगे देखते हैं कि आगे क्या है, ठीक है। तो दोस्त अब बात कर लेते हैं। दोस्तों हमने इतना दूर बात किया मनुष्य के बारे में, या हमने इतना दूर क्या बात करा, किसके बारे में बात करा, मनुष्य के बारे में। अब दोस्तों बात कर लेते हैं खाने वाले, घास खाने वाले जंतुओं में पाचन कैसे होता है। घास खाने वाले, घास खाने वाले, घास खाने वाले जंतुओं में क्या होता है, जंतुओं में पाचन, जंतुओं, जंतुओं में पाचन, समझे। अब बात कर लेते हैं घास खाने वाले जंतुओं में पाचन। <clears throat> तो चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको हम बता देते हैं, गाय जो है ना, पहले आप ऐसा समझिए, इस परिभाषा को मत देखिए, पहले देखिए, क्या आप गाय को जानते हैं? जी आप जानते होंगे, आपने देखा होगा कि गाय घास को खाने के बाद लगातार जो है ना चल जबड़ा जो है चलाते रहते हैं, मानो उनके मुख में यानी मुंह में चबाया जा मतलब जा चबाया जाता रहता है हमेशा। मतलब जो गाय है ना <clears throat> किसी भी भोजन को मतलब चबाती ही रहती है। तो हम ये कह सकते हैं दोस्त कि गाय द्वारा, आइए परिभाषा पर आइए, गाय द्वारा लगातार भोजन चबाए जाने यानी चलाए जाने की प्रक्रिया को दोस्तों बोलते हैं, गाय जो है लगातार भोजन को चबाती है, तो वो होती है दोस्तों जुगाली। जो चबाते हैं ना वो जुगाली होता है, ठीक है दोस्त। तो अब बात कर लेते हैं दोस्त रुमेन क्या होता है। जी हाँ दोस्तों, गाय का पेट का भाग जहाँ भोजन जमा होता है, बस इतना समझिए, गाय जहाँ भोजन जब खाती है तो वो कहाँ जमा होता है, तो उसका आमाशय में जमा होता है, जिसको हम रुमेन बोलते हैं, समझे दोस्त। आमाशय को हम रुमेन भी बोलते हैं, समझे। और गाय का जो अति है ना कच्छ, चार भागों में विभाजित होता है दोस्त। एक तो आमाशय जिसको रुमेन, क्षुद्रांत्र, अंधनाला और बृहदांत्र, ये सब होते हैं। क्षुद्रांत्र, अंधनाला, ये बृहदांत्र, क्षुद्रांत्र छोटी आंत, बृहदांत्र बड़ी आंत और अंधनाला जहाँ गंदे पदार्थ जमा होते हैं, ठीक है। तो चलिए इसके बाद देख लेते हैं दोस्त, रूमिनेंट क्या होता है। रूमिनेंट क्या होता है तो दोस्त शाकाहारी भोजन करने वाले सारे जीव जैसे गाय, भैंस, बकरी, ऊंट, ये सब क्या हैं, शाकाहारी भोजन करने वाले जंतु हैं। तो ये हो गए हैं दोस्त आपको रूमिनेंट। रूमिनेंट आपको याद रखनी होगी कि कोई भी जंतु जो शाकाहारी भोजन करते हैं यानी घास भूसा खाता हो ना, उसको बोलते हैं दोस्तों रूमिनेंट, ठीक है। अब चलती हैं दोस्तों आगे क्या है देख ही लेते हैं। अब दोस्तों कड क्या होता है, अब देखना है कड क्या होता है। दोस्तों रुमेन में भोजन का आंशिक पाचन होता है। रुमेन यानी अमाशय में भोजन का थोड़ा सा पाचन होता है, जिन्हें हम जुगाल कहते हैं या कड कहते हैं। रुमेन में भोजन का आंशिक यानी थोड़ा पाचन होता है, जिसको हम जुगाल या कड कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम गाय के बारे में बात कर रहे हैं और गाय के पाचन के बारे में बात कर रहे हैं, तो घबराने की जरूरत नहीं है, गाय भैंस के बारे में हम बात कर रहे हैं। अब देखते हैं दोस्तों जुगाली करना किसे कहते हैं। दोस्त आगे देखिए क्या है इसमें लिखा हुआ है, बस हम ये कह सकते हैं ना दोस्त कि जो जुगाल कड के बाद जो थोड़ा पाचन हुआ उसके बाद रूमिनेंट जीव इसे छोटे पीड़कों के रूप में पुनः मुख में लाता है और चबाता है। इस प्रक्रम को जुगाली कहते हैं। बस ऐसा समझिए कि जब कोई गाय है या भैंस अपने भोजन को जल्दी जल्दी तो ले लेता है और उसको बाद में निकाल के चबाता है ना, तो वो होता है आपको <clears throat> दोस्तों वो होता है आपको जुगाली करना, यानी कि लील गया और इसके बाद बाद में कुछ देर के बाद निकालेगा और उसको चबाएगा, तो वो कहलाएगा आपको जुगाली करना। समझे? आप समझ गए होंगे कि जुगाली करना क्या होता है। अब देखिए दोस्तों क्या होता है, जुगाल में वापस निगलने पर यह आमाशय के दूसरे कक्ष रेटिकुलम, जी हाँ दोस्तों गाय का जो दूसरा पेट होता है ना उसको रेटिकुलम बोलते हैं, तो दूसरा कक्ष पहुंच जाता है और जहां भोजन का विखंडन होना है, जहां भोजन क्या होता है विखंडन होता है कुछ कुछ, और यहाँ से यह तीसरे कक्ष, तीसरे कक्ष का क्या नाम है ओमेसन, तीसरे कक्ष का क्या नाम है ओमेसन में क्या होता है पहुंच जाता है, जहां ज़्यादातर पानी का अवशोषण होता है। और फिर चौथे भाग जिसको बोलते हैं एबोमस, एबोमेसन, सॉरी एबोमेसन बोलते हैं, और वहाँ पहुँच जाता है जहाँ अमाशय के एंजाइम की मदद से भोजन का पाचन होता है। अमाशय में एंजाइम की मदद से क्या होता है भोजन का पाचन होता है। और क्षुद्रांत्र बड़ी आंत, क्षुद्रांत्र यानी छोटी आंत और बड़ी आंत में अवशोषण होने के बाद अनपचे पदार्थों को निष्कासित हो जाते हैं। इस प्रकार जो है गाय में या जंतु उस समय क्या होता है पाचन की प्रक्रिया पूर्ण होती है। समझे? तो चलिए आगे देख लेते हैं कि आगे क्या है, आगे देख लेते हैं कि आगे क्या है। आगे जानना है दोस्तों रेटिकुलम, सॉरी रेटिकुलम तो आपको बताए थे, द्वितीय होता है द्वितीय आमाशय यानी जुगाली करने के बाद पशु का दूसरा पेट, ठीक है। तो दोस्त आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त हो गया। दोस्त आपको हम सवाल दे दे रहे हैं घर के लिए, आपको बनानी है, तो कुछ सवालें दे दे रहे हैं आपको बना के हमको दिखानी है। दोस्तों हमने क्या क्या सीखा उसी के विषय में आपको दिखानी है बना के। कमेंट में बताइएगा कि हमने ये ये सीखा और ये ये हमको नहीं आया। दोस्त अगर video थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो ये जो घंटी आएगी ना सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी आएगी ना दोस्त, उसको ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा, ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा, दबा लीजिएगा। तो चलिए दोस्त ये चैप्टर समाप्त हुआ। अगले लेक्चर में दोस्त हम कुछ थोड़ा बहुत सवालें डिस्कस करेंगे, अगर कमेंट कीजिएगा तो, अन्यथा फिर तीसरे चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। ये लेक्चर को आप दोबारा तीन बार देखें, आपको समझ में दम कंफर्म आ ही जाएगा। दोस्त नहीं आता है तो कमेंट किया कीजिए। चलिए अगले लेक्चर में अगले टॉपिक पर बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, बने रहें मेरे चैनल पर, आप सबको बहुत बहुत चीज़ यहाँ मिलेगा। तो चलिए video समाप्त हुआ।